दोस्तों स्वागत है आप सबका India number one fantasy cricket Guru YouTube channel पर। गाइस आज बिग बैश लीग का 18वां टी ट्वेंटी मैच ब्रिस्बेन और एडिलेड के बीच में खेला जाएगा। तो हम यहाँ पर बात करेंगे इस मैच के बारे में कि जब दोनों ही टीमें इस मैच को खेलने के लिए मैदान में उतरेंगी तो कौन-कौन से प्लेयर हैं जो आज फिर से हमारी फैंटेसी की टीम में होने चाहिए, जिससे कि इस मैच में एक बार फिर से हम रोजाना की तरह क्लीन स्वीप कर सकें। जो लोग टेलीग्राम पर जुड़े हुए हैं, जो लोग रोजाना रेगुलर वीडियो देख रहे हैं, उनको पता है हमें हारे हुए कितने दिन हो गए, रोजाना वन साइड विन कर रहे हैं। कल का मैच आपने देखा होगा, अगर आपने वीडियो देखा होगा या टेलीग्राम ज्वाइन कर रखा होगा, तो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर थे जो रोजाना परफॉर्म कर रहे थे उनके बारे में मैंने आपको बोल दिया था कि इन प्लेयर्स को नहीं लेना है। जैसे जहीर खान रोजाना दो विकेट तीन विकेट निकाल रहा था, कल मैंने आपको बोला जहीर को नहीं लेना है, तो जहीर को हमने ड्रॉप किया तो जहीर को एक भी विकेट नहीं मिला। हार्पर, हार्पर को सभी लोग ले रहे थे, मैंने आपको बोल दिया था कि हार्पर नहीं लेंगे, उसकी जगह पर हमने बैंक्रॉफ्ट को लेना है। तो आपने देखा हार्पर की बैटिंग नहीं आई। उसके अलावा मोहम्मद नबी, मोहम्मद नबी सभी के पास था। मैंने एक बार फिर से आपको बोला एस्टन अगर के साथ जाएंगे, एस्टन अगर को हमने टीम में लिया और कैप्टन वाइस कैप्टन सारी चीजें परफेक्टली रोजाना काम कर रही हैं, क्योंकि भाई ये तुक्के पे नहीं हो रहा है। सारी चीजें मैं आपको वीडियो में एक एक चीज एनालाइज करके बताता हूं। देखो ये प्लेयर रन बनाएगा, ये बॉलर विकेट निकालेगा, और रन बनाएगा तो क्यों रन बनाएगा, विकेट निकालेगा तो क्यों निकालेगा। तो अगर आपको फैंटेसी में पैसा कमाना है, फैंटेसी में आपको प्रॉफिट कमाना है, फैंटेसी में आपको रोजाना विन करना है, तो एक काम करना होगा। जैसे आज का मैच है ब्रिस्बेन और एडिलेड, इस वीडियो में लगभग 18-20 मिनट का वीडियो है, आपको एक एक चीज मैं क्लियरली बता दूंगा कि कौन कौन सा प्लेयर हैं जो रन बनाएंगे, कौन कौन से बॉलर जो विकेट निकालेंगे और कौन कौन से प्लेयर हैं जो हमारी फैंटेसी की टीम में होने चाहिए। अगर आपको विन करना है तो एक छोटा सा काम करना होगा, 18-20 मिनट का वीडियो पूरा देख लीजिए। गारंटी देता हूं अगर आपने पूरा वीडियो देख करके वीडियो के हिसाब से टीम बनाई तो आपको कोई हरा नहीं सकता। और क्या चाहिए आपको बता दूं, आप में से लगभग 80% लोग हैं जो रोजाना पूरा वीडियो देख करके प्रॉफिट कमा रहे हैं, तो 80% प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आप भी प्रॉफिट कमाने के लिए आए हैं तो आप भी पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। तो बात कर लेते हैं मैच के बारे में, लेकिन उसके पहले एक चीज और आपको बता दूं, ये आज के मैच की बात है, इसके अलावा मैं आपको रोजाना हर एक मैच के लिए वीडियो डालता हूं। तो अगर आप रोजाना प्रॉफिट कमाना चाहते हो मेरे साथ में, तो उसके लिए नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है जल्दी से दबा दो। 13 लाख लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है, तो मेरे हिसाब से 13 लाख लोगों के साथ आप भी प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और मुझे थोड़ा सा प्यार देने के लिए, ताकि मैं आपको रोजाना ऐसे ही विन करवाता रहूं जैसे करवा रहा हूं। उसके लिए एक जो नीचे लाइक का बटन है ना यार, उसको दबा दो। आप लोग कंजूसी बड़ी करते हो, हालांकि लाइक करने में आपका एक भी पैसा खर्चा नहीं होता, आपका एक भी सेकंड खर्चा नहीं होता, जस्ट आपने वीडियो देखते देखते लाइक करना होता है। तो उम्मीद करता हूं आपने लाइक कर दिया होगा। अब बात कर लेते हैं मैच के बारे में। ब्रिस्बेन और एडिलेड का मैच है।
एक एक चीज बताऊंगा कि कौन सी टीम मैच जीतेगी, कौन कौन से प्लेयर परफॉर्म करेंगे, कौन कौन से प्लेयर आपकी फैंटेसी में होने चाहिए, ठीक है। लेकिन आपको बताया यार, अभी टॉस नहीं हुआ है, अभी प्लेइंग इलेवन नहीं आई है, अभी ये भी नहीं पता है कि कौन सी वाली पिच पे मैच होगा, तो अभी बहुत सारी चीजें डाउट में है। इसलिए मैं अपनी फाइनल टीम आपको यहां पर नहीं दे सकता जिस टीम के साथ मैं खेल रहा हूं। मेरी फाइनल टीम जिस टीम के साथ मैं रोजाना प्रॉफिट कमा रहा हूं, जिस टीम के साथ मेरे फॉलोअर्स रोजाना प्रॉफिट कमा रहे हैं, वो आपको टेलीग्राम पर मिलती है। तो अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं कर रखा है तो इस वीडियो को पूरा देखने के बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, Fantasy Cricket Guru, ध्यान से सुनना, Fantasy Cricket Guru blue tick वाला वेरीफाइड चैनल है, छह लाख आठ हजार सब्सक्राइबर पहले जुड़े हुए हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप भी जाकर के डिस्क्रिप्शन में लिंक से चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। अब चैनल ज्वाइन करने का फायदा क्या है, एक तो आपको यहाँ पर इस मैच की टीम मिलेगी, दूसरा आपको फ्री गिव अवे मिलेंगे, तीसरा आपको फ्री टिप्स मिलेंगी, और अभी आजकल कबड्डी स्टार्ट हो गया है, कबड्डी से ढेर सारा पैसा हम लोग कमाना स्टार्ट कर चुके हैं, तो वो टीम्स भी आपको वहां पर मिलेगी। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। अब गाइस बात कर लेते हैं मैच के बारे में। तो मैच खेला जाएगा एडिलेड के होम ग्राउंड पर। तो अब एडिलेड के होम ग्राउंड पर मैच खेला जाएगा तो ऑब्वियस बात है एडिलेड को इसका फायदा मिलने वाला है। अब पिच की अगर हम बात करें तो पिच ये बैटिंग फ्रेंडली है, लेकिन शायद मेरे हिसाब से 180 के ऊपर टोटल नहीं जाएगा, बहुत मुश्किल है, ठीक है। 170 के आसपास टोटल बनना चाहिए। जो विकेट गिरेंगे उसमें मैक्सिमम जो है हिस्सा वो पेसर्स का होगा, थोड़े बहुत विकेट स्पिनर्स को मिलेंगे। हालांकि जो क्वालिटी स्पिनर्स है, जैसे आपके राशिद खान है, राशिद खान को विकेट लेने से कोई नहीं रोक सकता, वो हर मैच में विकेट लेता है, चाहे कैसी भी पिच हो, कोई कोई मैच बिना विकेट के चला जाता है। अब गाइस बात करें माई इलेवन सर्कल के बारे में, आपको पहले मैच से बताते आ रहा हूं, एक बार फिर से आपको बोल रहा हूं, अगर आपने माई इलेवन सर्कल ऐप को साइन अप नहीं किया है तो इंतजार मत करो यार। इकलौती ऐसी फैंटेसी एप्लीकेशन है जो आपको बिग बैश लीग में भी करोड़पति बना रही है। लीडर बोर्ड इनका चल रहा है बिग बैश लीग में, अगर आप लीडर बोर्ड में टॉप पर आते हो तो आपको एक करोड़ फ्री में मिलते हैं, और लीडर बोर्ड की कोई एंट्री फीस नहीं होती है, लीडर बोर्ड आप फ्री में खेलते हो। तो जिस भाई ने अभी तक माई इलेवन सर्कल ऐप को साइन अप नहीं किया है, आप इस वीडियो को देखने के बाद कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, जाकर के साइन अप कर लीजिएगा, ठीक है। अब साइन अप करने के फायदे क्या है, एक तो आपको मेरे लिंक से साइन अप करने पर पंद्रह सौ का फ्री बोनस मिलेगा, दूसरा आपको पहले डिपॉजिट पर ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा, और अगर आप यहाँ पर वीवीएस लक्ष्मण की टीम को बिग बैश लीग में हेड टू हेड में हरा देते हो तो आपको डबल कैश मिलता है। और मैंने आपको बताया है कि वीवीएस लक्ष्मण की टीम को हराना आसान है क्योंकि उनको कोई पैसे नहीं जाते हारने पर, वो रैंडमली ऐसी टीम बना के छोड़ देते हैं। अब आप थोड़ा स्मार्टली खेलिए और वीवीएस लक्ष्मण की टीम को हरा करके डबल कैश ले लीजिए, ठीक है। तो जिसने साइनअप नहीं किया आप साइनअप कर लीजिएगा। अब गाइस बात कर लेते हैं पिच के बारे में थोड़ा सा डीप जा करके। देखिए जो पिछले चार मैच है, यहां से थोड़ा सा आपको अंदाजा होगा कि पिच कैसी है। यही सारी चीजें मैं अपनी टीम बनाने के लिए अप्लाई करता हूं, तो इन सारी चीजों को अगर आप ध्यान से देख लो तो भाई आपको हराने वाला पैदा नहीं हुआ दुनिया में। हालांकि मैं ये नहीं बोल रहा कि आप कोई भी मैच नहीं हारोगे, इंसान है, मैं भी इंसान हूँ, आप भी इंसान हैं, और जहां पर गलती हुई वहां पर हार भी जाएंगे, ठीक है। जैसे टीम इंडिया हर एक मैच नहीं जीत सकती, वैसे हम भी हर एक मैच नहीं जीत सकते, लेकिन 10 में से 8 मैच तो जीत ही सकते हैं, और 10 में से 8 मैच अगर हम जीत रहे हैं तो फिर प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, ठीक है। तो बात कर लेते हैं पिछले 4 मैचों की। ये आखिरी मैच जो खेला गया इस ग्राउंड पर, इसमें एडिलेड की टीम ने एक सौ उनचास बनाए और मेलबोर्न की टीम सिर्फ 100 रन बना पाई, ऑल आउट हो गई। ये इसी सीजन की बात है, मतलब बहुत बड़ा टोटल नहीं है, फिर भी पहले बैटिंग वाली टीम डिफेंड करने में कामयाब रही है। उसके पहले आप देखिए एक सौ इक्यासी बनाए ब्रिस्बेन की टीम ने और पर्थ की टीम ये मैच 6 रन से हार गई। अच्छा स्कोर पहली टीम ने बनाया, सेकंड टीम ने भी लगभग चेस कर लिया था। उसके पहले 115 बनाया एडिलेड की टीम ने और ये मैच सिडनी थंडर की टीम ने 9 विकेट से विन कर लिया, मतलब बहुत छोटा स्कोर बना था ये बारिश की वजह से। उसके बाद एडिलेड की टीम ने चौथे मैच में एक सौ उनसठ बनाए और सिडनी थंडर की टीम एक सौ तिरपन बना पाई। ये मैच भी पहले बैटिंग वाली टीम ने जीत लिया। तो आप देखोगे पिछले 4 मैचों में से 3 मैच पहले बैटिंग वाली टीम ने जीते हैं, चाहे उसमें एक सौ इक्यासी का स्कोर रहा हो, चाहे उसमें एक सौ उनचास का स्कोर रहा हो, ठीक है। ये एक मैच जो था वो बारिश की वजह से थोड़ा छोटा हो गया था, इसकी वजह से सेकंड बैट वाली टीम ने जीत गया था। अदरवाइज मेरे हिसाब से इस बार फिर से बैटिंग वाली टीम को फायदा होना चाहिए। अब गाइस जो विकेट गिरे हैं वो आप देखिए, टोटल जो विकेट गिरे पिछले 4 मैचों में पेसर्स को 31 मिले, स्पिनर्स को 14 मिले, मतलब कि स्पिनर्स को भी विकेट मिल रहे हैं, उतने नहीं लेकिन मिल रहे हैं। अब इसमें देखिए पेसर्स को पहली इनिंग में ज्यादा मिल रहे हैं और स्पिनर्स को सेकंड इनिंग में ज्यादा मिल रहे हैं। ये बात आप याद रखिएगा, ये आपको टीम बनाने में काम आएगी। अब उसके बाद टोटल मैचेस अगर हम देखें हेड टू हेड में ब्रिस्बेन की टीम ने 6 और एडिलेड की टीम ने 8 जीते हैं, कोई टाई नहीं हुआ है। अब आगे हम देख लेते हैं पिछले 4 हेड टू हेड मैचेस, यहां से आपको थोड़ी सी हेल्प मिलेगी अपनी टीम बनाने में, प्लेयर चूज करने में, ठीक है। हेड टू हेड से हमें पता चलेगा कि कौन कौन से प्लेयर है जो एक दूसरे के अगेंस्ट कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं। यहीं से हम प्लेयर पिक करते हैं अपनी फैंटेसी की टीम के लिए। देखिए पिछले 4 मैचों में आप देखोगे तो ये वाला मैच ब्रिस्बेन की टीम ने जीता है, बाकी सारे के सारे एडिलेड की टीम ने जीते हैं और सारे के सारे पहले बैटिंग करते हुए जीते हैं। अब इनमें जो परफॉर्म किसने किया है, एडिलेड की तरफ से अगर हम देखें तो बैटिंग में आपको ये प्लेयर परफॉर्म करते हुए दिखेंगे लगभग हर एक मैच में। पिछले 4 में से 3 मैचों में इन्होंने परफॉर्म किया है। उसके अलावा वेल्स ठीक ठाक कर लेते हैं, बत्तीस नो, बीस नॉट आउट, उसके बाद 31 नॉट आउट, ठीक है। तो ये दो प्लेयर हैं जो बैटिंग में परफॉर्म कर रहे हैं एडिलेड के लिए। उसके बाद बॉलिंग में सबसे अच्छा परफॉर्म किया है सिडल ने। पिछले मैच में मैंने सिडल को ड्रॉप करने के लिए बोला था, आज बोल रहा हूँ सिडल को टीम में रखना है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आज सिडल विकेट निकालेंगे। एक विकेट यहाँ पर लिया सिडल ने, 3 विकेट यहाँ पर लिया सिडल ने, 2 विकेट यहाँ पर लिया सिडल ने और एक विकेट यहाँ पर लिया है। मतलब हर एक मैच में सिडल आपको विकेट निकाल के दे रहे हैं। उसके बाद जो सेकंड नंबर पर आते हैं बॉलिंग का परफॉर्मेंस के हिसाब से, वो वेस अगर है। एक विकेट यहाँ पर लिया वेस अगर ने, उसके बाद एक विकेट यहाँ पर लिया वेस अगर ने और 2 विकेट यहाँ पर लिया है। तो 4 में से 3 मैचों में वेस अगर को विकेट मिला है। अब उसके बाद नंबर आता है आपके राशिद का।
राशिद आपको यहाँ पर नहीं दिख रहे, राशिद आपको यहाँ पर नहीं दिख रहे, राशिद यहाँ पर आपको दो विकेट लेते हुए दिख रहे हैं और यहाँ पर राशिद एक बार फिर से आपको एक विकेट लेते हुए दिख रहे हैं। हालांकि आपको बता दूं राशिद ने ये मैचेस नहीं खेले थे, इसकी वजह से आपको राशिद नहीं दिख रहे। तो राशिद, सिडल और आपके वैस अगर, ये तीन इंपॉर्टेंट बॉलर हैं आपके एडिलेड की तरफ से, ठीक है। इसके अलावा और भी बॉलर्स हैं जो नए नए आए हैं, अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, वो भी हम आगे आपको बताएंगे। अब हम बात करें ब्रिस्बेन हीट की, तो इसमें आप बैटिंग में देखोगे कोई भी प्लेयर आपको कंसिस्टेंटली रेगुलर परफॉर्म करते हुए नहीं दिख रहा है। लेकिन आपको दो इनिंग में परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं, छब्बीस और सत्रह। बाकी उसके अलावा एक आपके पेरेसन है जो कि थोड़ा डाउन आते हैं बैटिंग के लिए, हालांकि हेड टू हेड में अच्छा किया है, यहाँ पर सैंतालीस नॉट आउट, यहाँ पर आपके उनहत्तर नॉट आउट, ठीक है, और भी मैचों परफॉर्म किया है। अब बॉलिंग में बार्टलेट एक विकेट, बार्टलेट तीन विकेट, ठीक है, इसके जी दो विकेट और इसके जी एक विकेट, ये दो बॉलर हैं जिन्होंने परफॉर्म किया है ब्रिस्बेन के लिए एडिलेड के अगेंस्ट, ठीक है। तो यहां से आपको तीन चार प्लेयर मिल गए जो आपकी टीम में होने चाहिए। बाकी आगे और बात कर लेते हैं, आपको और भी प्लेयर मिलेंगे। तो इसी तरीके से आहिस्ता आहिस्ता आपकी पूरी फैंटेसी की टीम बन जाएगी। अब गाइस बात करें मैच प्रेडिक्शन के बारे में, ये जरूरी होता है आपको जानना। ये चीज आपको टीम बनाने में सबसे ज्यादा हेल्प करती है कि कौन सी टीम मैच जीतेगी और उसके हिसाब से हमने कौन सी टीम के कितने प्लेयर पिक करने हैं। अभी तक अगर आप मेरे पिछले वीडियोस उठाकर देखोगे तो सत्रह मैच में से लगभग पंद्रह मैच वो टीम जीती है जिसके बारे में मैंने बोला है कि ये टीम मैच जीतेगी, और इसीलिए मैं हर एक मैच जीतता जा रहा हूं फैंटेसी में, क्योंकि अगर आपको ये पता चल गया है कौन सी टीम मैच जीतेगी तो उसके बाद आपका जीतना आसान हो जाता है। अब बात करें इस मैच की, तो मेरे हिसाब से इस मैच को एडिलेड की टीम जीतने वाली है। हालांकि क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, लेकिन चांसेस ज्यादा एडिलेड के हैं। अब उसके बाद हम बात करें आपके फ्री गिव क्वेश्चन की। आपको तो मैं आपसे वीडियो में दो सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछता हूं, एक ये वाला, एक आगे आएगा। अगर आप दोनों क्वेश्चंस का सही सही प्रिडिक्शन कर देते हो, सही सही आंसर कर देते हो, तो आपको फ्री में दस हजार रुपए मिलते हैं। मतलब वीडियो देखने के आपको दस हजार मिल रहे हैं। तो आपने करना क्या है एग्जैक्टली, पहले दोनों क्वेश्चन सुनने हैं, सुनने के बाद आपने कमेंट सेक्शन में जाना है, ये hashtag hashtag Adelaide versus Brisbane Dream Eleven, ये आपने नीचे कमेंट में लिखना है, ठीक है। उसके बाद दोनों क्वेश्चंस के आंसर आपने अपने उसी कमेंट में लिख देना जिसमें आप ये हैशटैग यूज कर रहे हो। अब आंसर करने के बाद आपने इस वीडियो को कहीं पर भी किसी भी ग्रुप में शेयर कर देना है। अगर आपका सही आंसर हुआ और आपने वीडियो को कहीं पर शेयर करा हुआ तो आपको फ्री में दस हजार मिल जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि आज क्रिस लिन कितने रन बनाएंगे और उनको आउट कौन करेगा। अभी आप सेकंड क्वेश्चन का इंतजार करिए, दोनों क्वेश्चन सुनने के बाद आप आंसर कर दीजिएगा। अब बात करें टीम न्यूज की, तो टॉम अबेल और स्विप्सन इस मैच में नहीं खेलेंगे। टॉम अबेल इंजरी की वजह से नहीं खेलेंगे और आपके स्विप्सन जो है वो ऑस्ट्रेलिया की नेशनल टीम के लिए खेलने के लिए जा चुके हैं, जिसकी वजह से उनको स्क्वाड में शामिल नहीं किया गया है। अब गाइस अब यहां पर ब्रिस्बेन हीट की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो ब्रियंट, लिन, बैंडक, हेजल और उसके बाद टॉम कूपर और जिमी पेरिसन, फिर यहाँ पर आपके जेम्स बेजली, मार्क स्किची, मुजीबुर रहमान, बार्टलेट और लियाम गुथरी, ये ग्यारह प्लेयर होंगे। सीधा सीधा टॉम अबेल की जगह पर टॉम कूपर टीम में आएंगे और आपके स्विप्सन की जगह पर लियाम गुथरी टीम में आएंगे। ये दो चेंजेस मेरे हिसाब से हो सकते हैं। अब इन प्लेयर में से आपकी फैंटेसी की टीम में किस किस प्लेयर को होना चाहिए, देखिए अगर आप बड़ी लीग खेल रहे हो दस मेंबर या ग्रैंड लीग, ठीक है, तो आप ब्रियंट को ट्राई कर लीजिएगा क्योंकि इनको अब कोई नहीं ले रहा। हालांकि ये टैलेंटेड प्लेयर है, इस वक्त आउट ऑफ फॉर्म जरूर है लेकिन कभी भी परफॉर्म कर सकते हैं। तो ग्रैंड लीग में आपके लिए ब्रियंट अच्छे होंगे। स्मॉल लीग की अगर मैं बात करूँ तो मैं ब्रियंट के साथ जाऊंगा, मैं बैंडक्ट के साथ जाऊंगा, मैं सैम के साथ जाऊंगा। ये तीन प्लेयर मेरी स्मॉल लीग की टीम में होंगे। फिर यहाँ से टॉम को मैं ड्रॉप करूंगा, जेमी को ड्रॉप करूंगा। हालांकि जेमी का परफॉर्मेंस अच्छा है लेकिन इस वक्त इनकी बैटिंग नहीं आ रही है, तो अभी तक ये दस रन भी एक इनिंग में नहीं बना पाए हैं। जेम्स बेजली को मैं टीम में रखूंगा, मार्क को टीम में रखूंगा, मुजीब इनको शायद मैं ड्रॉप कर दूंगा। लेकिन आपको एक बात बता दूं, मुजीब को सभी जानते हैं, बहुत ही टैलेंटेड बॉलर हैं, भले अभी तक इस बिग बैश लीग में फ्लॉप रहे हों लेकिन ये भी एकदम से परफॉर्म करेंगे। एक मैच में दो तीन चार विकेट लेके जाएंगे और आपको ग्रैंड लीग विन करवा के जाएंगे। तो मुजीब और आपके ब्रियंट दो इंपॉर्टेंट प्लेयर है ग्रैंड लीग के। उसके बाद बार्टलेट और लियाम गुथरी, शायद मैं दोनों को ड्रॉप करूंगा, हालांकि दोनों अभी तक इस सीजन में अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। अब देखो अगर इनमें से मुझे किसी को लेना होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा, क्योंकि लास्ट टाइम पे भी माइंड चेंज होता है। तो इसलिए बोल रहा हूं कि अगर आपको मेरी फाइनल टीम चाहिए, आपको वो टीम चाहिए जिसके साथ मैं जीत रहा हूं, तो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद डिस्क्रिप्शन से आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, एकदम फ्री है, सब कुछ आपको वहां पर फ्री में मिलता है। अब गाइस यहाँ पर प्लेयर्स के परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो ब्रियंट पूरी तरीके से फ्लॉप है इस सीजन में, ठीक है, और इस टीम और इस ग्राउंड पर भी कुछ खास किया नहीं है। बैंडक पहली इनिंग जरूर अच्छी खेली, उसके बाद पूरी तरीके से ये भी फ्लॉप चल रहे हैं। क्रिस लिन आप देखोगे दो इनिंग अच्छी खेली, उसके बाद दो इनिंग्स में फ्लॉप, और यहाँ पर आप देख रहे हो टीम के अगेंस्ट और ग्राउंड पर एवरेज खेल रहे हैं। सैम पहली तीन इनिंग बहुत अच्छी रही, पिछले मैच में फ्लॉप रहे, और हालांकि इस टीम के अगेंस्ट ये पूरी तरीके से फ्लॉप चलते रहे हैं। तो इस चीज को देखते हुए आप सैम की जगह पर बरियंट को ले सकते हो, क्योंकि बरियंट का रिसेंट फॉर्म खराब है तो सैम का इस टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड खराब है, ठीक है। लेकिन मैं थोड़ा सा प्रीफेयर करूंगा सैम को, हालांकि बैटिंग ऑर्डर भी मैटर करता है, अगर बरियंट अच्छा फॉर्म कर जाते हो तो फिर आपको कोई हराने वाला नहीं है। टॉम के ऊपर लूंगा नहीं, हालांकि आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, जमी आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो क्योंकि इस टीम के अगेंस्ट काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, लेकिन अभी तक इस सीजन में दस भी नहीं बना पाए। बार्टलेट हर मैच में इनको एक विकेट मिला है, पिछले मैच में दो विकेट प्लस बयालीस रन, ट्राई कर सकते हो, बट अभी मैंने सोचा नहीं है इनको लेने के बारे में। उसके बाद मुजीब है, मुजीब पूरी तरीके से फ्लॉप चल रहे हैं, ग्रैंड लीग में आपके काम आ सकते हैं। मुजीब की एक और बात है, यहाँ पर फ्लॉप है, इस टीम के अगेंस्ट भी पिछले चार मैचों से जीरो विकेट है, तो जब धमाका होगा तो बड़ा धमाका होगा मुजीब का, ठीक है। उसके बाद जेम्स बेजली है, ये हर मैच में परफॉर्म कर रहे हैं, चाहे रन बनाने की बात हो चाहे विकेट लेने की बात हो, तो जेम्स बेजली मेरी टीम में होंगे। फिर यहाँ पर आपके लियाम गुथरी, हर मैच में इनको विकेट मिला है तीन मैचों में, अभी तक इस टीम और इस ग्राउंड में खेले नहीं है। इसके लिए इनको लास्ट में जो वापसी हुई थी पहले ही मैच में दो विकेट प्लस तैंतीस रन, हालांकि ये बैटिंग नहीं करते हैं, पिछले मैच में आ गई थी कर ली थी, अदरवाइज आप इनको एज ए बॉलर ही लेके चले। इस टीम के अगेंस्ट ठीक ठाक है, इस ग्राउंड पर ठीक ठाक है। विल्डरमोथ और नाथन और आपके फिर यहाँ पर गैनन ये खेलेंगे नहीं, खेलेंगे तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा, लास्ट टाइम पे आप देख लीजिएगा, या फिर आप दोबारा आकर वीडियो देख लीजिएगा जब लाइन अप आए। अब गाइस बात करें यहाँ पर हम ब्रिस्बेन के प्लेयर्स का एवरेज और उनके विकेट एडिलेड के अगेंस्ट। यहाँ पर आप देखिए आपके ब्रांड 18 का एवरेज है, आपके लिन 16 का एवरेज है, 13 मैचों में 214 रन। अब जो सबसे इनके इनफॉर्म प्लेयर हैं इस सीजन में सैम, भाई तीन का एवरेज है इस टीम के अगेंस्ट, तीन का, मतलब कि जो सबसे खराब बॉलर होता है ना, जो बैटिंग नहीं कर पाता, उनका भी अच्छा होता है इससे, ठीक है। लेकिन ये इस वक्त अच्छी फॉर्म में है तो उस चीज़ को देखते हुए शायद मैं इनको टीम में लूंगा। बेजली हैं अभी तक खेले नहीं है आपके मुजीब, ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे बता चुका हूँ। ये आपके इसके वजह इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, आठ मैचों में नौ विकेट, और उसके अलावा आपके जो बार्टलेट है दो मैच तीन मैचों में दो विकेट आपके, बाकी इसके अलावा तो कोई दिख नहीं रहा। अब आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी प्लेइंग इलेवन एडिलेड के बारे में। जैक और मैट शॉर्ट ओपनिंग करेंगे। जैक उतना अच्छा फॉर्म में नहीं है लेकिन मैट शॉर्ट अच्छा कर रहे हैं। मैट रेनशो पिछले मैच में आए, हमने टीम में रखा, आसानी के साथ इन्होंने विन करवा के चले गए। उसके बाद जोनाथन वेल्स पिछले मैच में भी बोला था, आज फिर से बोल रहा हूँ, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, थोड़ा लेट आते हैं लेकिन हार्ड हिटिंग से जल्दी जल्दी रन बना के चले जाते हैं। उसके बाद हैरी नीलसन है, थॉमस के लिए, थॉमस के लिए लास्ट मैच अच्छा परफॉर्मेंस किया था। जॉर्ज गार्टन एक बार फिर से इंपॉर्टेंट होंगे आपके फवाद अहमद, और उसके बाद राशिद खान, पीटर सिडल और डैनियल वेल। अब यहाँ से इस टीम में, मेरी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे, यहाँ से मैं मैट शॉर्ट को लूंगा, यहाँ से मैट रेंशो को लूंगा, यहाँ से जोनाथन वेल्स को लूंगा। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, वेल्स को लूं पिछले मैच की तरह या फिर मैं यहाँ पर मैदान को लूं। अब इसके बारे में भाई मैं टॉस के टाइम पे डिसाइड करूंगा। अगर ये टीम पहले बैटिंग करेगी तो शायद मैं वेल्स के साथ जाऊंगा, लेकिन अगर ये टीम चेज करेगी, ध्यान देना, अगर ये टीम चेज करेगी तो फिर मैं शायद जैक के साथ चला जाऊंगा या फिर कोई एक्स्ट्रा बॉलर ले लूंगा। जो भी होगा मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा, तो इसलिए बोल रहा हूँ अगर प्रॉफिट कमाना है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब उसके बाद जॉर्ज मेरी टीम में होंगे, यहाँ से राशिद खान मेरी टीम में होंगे, और फिर पीटर सिडल, इनका परफॉर्मेंस जिस तरीके से ब्रिस्बेन के अगेंस्ट होता है उसको देखते हुए मैं इनको टीम में लूंगा। हालांकि लास्ट मैच में मैंने सजेस्ट किया था कि इनको टीम में मत लेना, आप डेनियल वॉरेल या आप फवाद अहमद में से किसी को ले सकते हो। तो ये हो गई बात दोनों टीम्स में से जो टीम में हमारे प्लेयर होंगे। अब गाइस बात करें यहाँ पर प्लेयर्स का परफॉर्मेंस, मैट रेनशो पिछले मैच एक ही खेला, चौबीस बनाए, उसके अलावा कुछ खास किया नहीं इस टीम के अगेंस्ट। जैक का आप देख रहे हो बड़ी इनिंग नहीं खेल पा रहे, बीस का भी स्कोर अभी क्रॉस नहीं किया, हालांकि इस टीम के अगेंस्ट ठीक ठाक खेल लेते हैं, तेईस और चालीस के बीच में रन बनाते हैं। मैट शॉर्ट अभी तक इनको अच्छा स्टार्ट मिला, अच्छा इन्होंने स्कोर किया है। जोनाथन वेल्स इन्होंने पिछले चार मैचों में दो बार अच्छी इनिंग खेली है, तीस प्लस, और इस टीम के अगेंस्ट भी ठीक ठाक खेल चुके हैं, नॉट आउट रहते हैं, और इस ग्राउंड पर भी इन्होंने काफी अच्छी इनिंग खेली है। इसलिए मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि बैटिंग ऑर्डर के साथ जाऊँ या फिर परफॉर्मेंस के हिसाब से जाऊं। जो भी होगा मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। अब यहाँ पर हैरी नीलसन, लियाम स्कॉट, वैस अगर वैस अगर खेल नहीं रहे, अगर खेलेंगे तो आप इनका देख लीजिएगा, इस टीम के अगेंस्ट काफी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, तो उसके हिसाब से वैस अगर को ले लीजिएगा। फिर यहाँ पर राशिद खान है, राशिद खान देखो यहाँ पर आप देख रहे हो एक ही मैच में फ्लॉप है, बाकी इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने हर मैच में विकेट निकाले हैं, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, और इस ग्राउंड पर तो कमाल ही करते हैं। तो राशिद खान परफेक्टली परफॉर्म करते हुए जा रहे हैं हर एक चीज में।
अब उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर पीटर सिडल है, पीटर सिडल का रिसेंट फॉर्म पिछले दो मैचों में खराब रहा है, लेकिन इस टीम के अगेंस्ट गजब का परफॉर्मेंस है। इस ग्राउंड पर भी उतना ही गजब का परफॉर्मेंस कर रहे हैं पीटर सिडल। तो सिडल और राशिद आपके लिए इंपॉर्टेंट है। डैनियल वॉलर ठीक ठाक कर रहे हैं इस ग्राउंड पर और इस टीम के अगेंस्ट भी ठीक ठाक ही है। फवाद कुछ खास नहीं है, लेकिन इस टीम के अगेंस्ट इनका परफॉर्मेंस उतना ही अच्छा जितना कि आपके सिडल का। तो फवाद को आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन बहुत सारे बॉलर्स हैं तो यही कंफ्यूजन आपको हो जाती है। तो ये कंफ्यूजन मैं आपकी टेलीग्राम पर दूर कर दूंगा। थॉमस केली दो ही मैच खेले अभी इस सीजन में, दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस किया है, पहली बार खेलेंगे इस टीम और इस ग्राउंड पे। हैरी जॉर्ज गार्टन, जॉर्ज गार्टन पिछले मैच में आए, दो विकेट निकाले और ग्यारह रन बनाए, हमारी टीम में थे, अच्छा खासा पॉइंट दिया और अच्छा खासा विन करवाया। रियान लॉकनर और डैनियल ड्रू ये खेलेंगे नहीं। उसके बाद आप देखिए एडिलेड के प्लेयर्स का एवरेज ब्रिस्बेन के अगेंस्ट और एडिलेड के बॉलर्स के विकेट ब्रिस्बेन के अगेंस्ट। अब बॉल बैटिंग में देखिए वेदर नौ मैचों में चौबीस का एवरेज, एवरेज ये उतना अच्छा नहीं है। वेल्स पैंतीस का एवरेज सबसे अच्छा खेल रहे हैं वेल्स। तो वेदर और वेल्स में किसको लेना है वो आप डिसाइड कर लीजिएगा, या फिर टेलीग्राम पर देख लीजिएगा मैं किसको ले रहा हूँ। शॉर्ट पांच मैचों में अट्ठानवे रन चौबीस का एवरेज कुछ अच्छा नहीं है, कुछ बुरा नहीं है, ठीक ठाक है, लेकिन इस वक्त अच्छी फॉर्म में है। रेनशो तीन मैचों में बाईस का एवरेज, एवरेज ही है, उतना अच्छा नहीं है। राशिद छह मैचों में दस विकेट, बहुत ही गजब का परफॉर्मेंस। वॉरल चार मैचों में चार विकेट, फवाद ग्यारह मैचों में चौदह विकेट। फवाद, राशिद और आपके पीटर सिडल, इन तीन प्लेयर का गजब का परफॉर्मेंस होता है। और उसके अलावा वैस अगर, ये तो सबसे ऊपर जा रहे हैं भाई, चार मैचों में आठ विकेट। तो ये आप मार्क कर लीजिए कौन कौन से बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आपके वैस अगर, आपके सिडल, आपके यहाँ पर राशिद, और उसके बाद चौथे नंबर पर आते हैं फवाद, ठीक है। अब इनमें से जो भी खेले आप तीन बॉलर्स टीम में पिक कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये होगी बात प्लेयर्स के परफॉर्मेंस की आपके ब्रिस्बेन के अगेंस्ट। अब आ गया आपका दूसरा गिव क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूं आपको एक एक चीज अच्छे से समझ में आ रही है। एक बात आपको बता दूं, जो लोग भूल जाते हैं या जिन लोगों को याद नहीं रहता कि मैंने वीडियो में क्या क्या बताया, आप टॉस के आधे घंटे पहले एक बार फिर से वीडियो देख लेना, ढेर सारा आप पैसा जीत लोगे। तो आगे आपका सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन क्या है कि आज मैन ऑफ द मैच कौन होगा। अब आपने दोनों क्वेश्चंस का आंसर comment में जाकर करना है, लेकिन साथ में ये हैशटैग भी यूज करना है, उसके बाद आपने आंसर करना है और फिर वीडियो कहीं पर शेयर कर देना है। अगर आपका सही आंसर हुआ तो आपको फ्री में दस हजार रुपए मिल जाएंगे। अब गाइस बात कर लेते हैं यहाँ पर मेरी माई सर्कल टीम के बारे में। तो यहाँ पर जो मैंने फिलहाल टीम बनाई है उसमें आप देख सकते हो विकेट कीपर मैंने बेन डकेट को लिया हुआ है। आपके पास ऑप्शन है नीलसन, लेकिन नीलसन का बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं है। बेन डकेट अच्छे टैलेंटेड प्लेयर है तो मैं इनको लिया हुआ है। रेनशो सैम है और उसके बाद क्रिस लिन और जोनाथन वेल्स, मैंने चार बैट्समैन लिए हुए हैं। जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ ये डिपेंड करेगा बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से कि वेल्स को लेना है या फिर जैक को लेना है। तो जैसे भी टॉस होगा उसमें मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा किसको लेना है। फिर मैंने मैच शॉट को लिया हुआ है, जेम्स बेजली को लिया हुआ है, यहाँ से मैंने Peter Siddle, George Garton, Rashid Khan को लिया हुआ है। जॉर्ज गार्टन, देखो जॉर्ज गार्टन का परफॉर्मेंस आपको उतना अच्छा दिख नहीं रहा क्योंकि इन्होंने बहुत कम मैच खेले ब्रिस्बेन के अगेंस्ट, बट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते हैं तो मैं इनके साथ जा रहा हूँ। बाकी आप चाहो तो वोरल या फवाद के साथ भी जा सकते हो, या फिर आप यहाँ से बार्टलेट को ले सकते हो, बार्टलेट को मैंने ड्रॉप किया हुआ है। अब ये मेरी इस वक्त की टीम है जो मैंने माइलन सर्कल के लिए बनाई हुई है।
अब इसमें जो भी चेंज होंगे, जैसे भी होंगे, मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। तो इसलिए जिस भाई ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया, प्लीज अभी के अभी डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक दे रखा है Fantasy Cricket Guru Telegram channel. छह लाख आठ हजार लोग रोजाना विन कर रहे हैं मेरी टीम के साथ में। तो आप भी जाओ डिस्क्रिप्शन में लिंक से Fantasy Cricket Guru Telegram channel join कर लो। अगर लिंक से ज्वाइन ना हो तो आप टेलीग्राम पर सर्च करना at the rate FCGofficial, आपको Fantasy Cricket Guru verified channel मिल जाएगा, ठीक है। और जिसने माई इलेवन सर्कल ऐप को साइन अप नहीं किया है, अभी के अभी comment सेक्शन डिस्क्रिप्शन में जाओ और साइन अप कर लो, आप फ्री में एक करोड़ रुपए जीत सकते हो माई इलेवन सर्कल पे। तो चलिए मिलते हैं टेलीग्राम पर, बेस्ट ऑफ लक।